नमस्कार, गुड इवनिंग। Competitioncommunity के कॉम्प्रिहेंसिव current affairs Program में मैं पुखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। आप लोग को मेरे को देख के एकदम अकबकासी हो गया होगा कि कैसे अचानक से जो COCO का वीडियो आया है उसमें एक मानव नुमा आकृति दिख रही है। मतलब तमराज किल्विश टाइप एक आदमी है जिसका चेहरा वहरा कुछ नहीं है, आकृति दिख रही है और आवाज़ जो है वो पुखराज सर के टाइप आ रही है। ठीक है, तो इस असुविधा के लिए खेद है। एक्चुअली क्या हो रहा है, हम लोग अपना जो रिकॉर्डिंग स्टूडियो है उसको कम्प्लीटली रीडू करा रहे हैं बहुत बेहतरीन तरीके से। आप लोग देखेंगे आने वाले वीडियोस में क्वालिटी जो है उसमें ज़बरदस्त इंप्रूवमेंट आपके लिए हम लेकर आने वाले हैं। और इसी क्रम में हुआ क्या, तो हमारे यहाँ अकूस्टिक्स या साउंड प्रूफिंग का काम हो रहा था, जिसके लिए सभी लाइट्स को निकालना पड़ा। अब मेरे पास दो ऑप्शन बच गए थे, क्या क्या, या तो मैं इस वीडियो को शेड्यूल पर लेकर आऊँ और आप लोग को जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, current affairs हैं, उसका एनालिसिस कराऊं, या दूसरा इसको छोड़ दूं, स्किप कर दूं और फिर अगले हफ्ते लेकर आऊं। तो मैंने सोचा कि अगर कंटिन्यूटी बनी है तो मुझे उसे तोड़ना नहीं चाहिए। एक छोटा सा रिक्वेस्ट है आपसे कि प्लीज़ इस वीडियो को इसी क्वालिटी में देख लीजिए। नेक्स्ट वीडियो से मैं आपको वादा करता हूं कि मेरी वीडियो में आप देखेंगे कि क्वालिटी में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट हो चुका होगा। क्लियर है यार? तो प्लीज़ थोड़ा सा क्षमा करेंगे, बेयर अप करेंगे। और ये जो वीडियो है इसमें मैं आपको बता देता हूं कि हम 1 से 7 मार्च तक के जो current affairs है ना, उसका बेसिकली एनालिसिस करेंगे। प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखेंगे, मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखने वाले हैं। लेकिन फिर से आपको याद दिला दूं, ये जो क्यूआर कोड है इसको प्लीज़ स्कैन कर लो। क्यों स्कैन करोगे तो हमारा जो एप्लीकेशन है competitioncommunity का, इस एप्लीकेशन को आप बहुत ईजिली इस क्यूआर कोड को स्कैन करके कर सकते हो डाउनलोड। या चाहो तो आप प्ले स्टोर पर competitioncommunity टाइप करके भी सर्च कर सकते हो, लेकिन मेरे हिसाब से क्यूआर कोड जो है उसको स्कैन करना ज़्यादा आसान लगता है। ठीक है, अब क्या करते हैं, तो पिछले वीडियो में कुछ क्वेश्चंस को देखा था, उसको सॉल्व कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन था, राज्य में कितने लघु वनोपजों की खरीदी समर्थन मूल्य पर की जा रही है। मैंने आपको लास्ट वीडियो में ही बताया था कितने पर, तो 61 पर। कुछ लोगों के मन में 65 आ रहा होगा, तो अभी बजट स्पीच में बताया गया है, लेकिन उसमें लिखा है कि 65 वनोपजों की खरीदी हो रही है, लेकिन क्या समर्थन मूल्य पर हो रही है, ऐसा उस स्टेटमेंट में मैंने नहीं पढ़ा। बजट जो भाषण है उसको आप पढ़ेंगे तो 65 वनोपज की खरीदी की बात हो रही है। ठीक है, ना कि समर्थन मूल्य पर। इसलिए इस पॉइंट पर मैं अभी कोई विशेष टाइप का कमेंट नहीं करना चाहूँगा। जब तक ऑफिशियल गवर्नमेंट सोर्स में 65 की खरीदी समर्थन मूल्य पर ऐसा लिखा हुआ ना पढ़ लो ना, तब तक अभी 61 ही मानना। जैसे कुछ अपडेट होगा तो मैं ज़रूर आपको लोग बता दूंगा, ठीक। एक मिनट यार, ये थोड़ा सा वायर फंस रहा है, ये वायर और मेरा जो है ना ये टंटा हमेशा रहता है, एक कनिक में फंसा रहते भाई, हाँ नहीं तो डिस्टर्बेंस होते हैं। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या, तो अगला प्रश्न शैक्षणिक सत्र 2022-23 के लिए कौन से दो डिस्ट्रिक्ट्स में एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय, याद करो रायगढ़ का मैंने लैलूंगा बताया था और सरगुजा का लुंड्रा। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। और इसके बाद एक क्वेश्चन, सही विकल्प का चयन करना है। गिरीश चंदेल इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति बने, सही बात है। नियुक्ति कौन करता है भाई? तो कुलाधिपति करते हैं। कौन होते हैं ये? तो ये होते हैं गवर्नर। तो गवर्नर कौन है हमारे यहाँ? अनुसुईया उइके जी। तो इन्होंने किया है, ना कि भूपेश बघेल जी ने। स्टेटमेंट ये गलत हो गया। क्लियर है? अब ए बी एक साथ सही हो सकते हैं क्या? नहीं हो सकते हैं। ए सही है, ठीक बात। तो डी, ए और बी दोनों गलत हो सकते हैं क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि ए तो सही है। तो बाकी सबको एलिमिनेट कर दोगे तो पता चल जाएगा कि ऑप्शन ए सही आंसर होगा इस तीसरे प्रश्न का। चलिए सबसे पहले देख लेते हैं एक कोर्स के बारे में। कौन सा कोर्स है? तो काफी लंबे समय से स्टूडेंट्स की तरफ से डिमांड था कि competitioncommunity का ऑफलाइन बैच जो है वो आना चाहिए, तो डिमांड को पूरा करने के लिए ऑफलाइन बैचेस आ चुके हैं। लास्ट वीडियो में भी मैंने बताया था 7 मार्च से स्टार्ट हो चुके हैं। Raipur और Durg दो सेंटर है। मॉर्निंग में 7:30 से 10:30 का बैच रहता है Raipur सेंटर में, शाम को 5 से 8 का बैच रहता है। और अधिक इन्फॉर्मेशन चाहिए तो ये दो नंबर्स हैं। क्या क्या नंबर है? 7747901111 और उसके बाद है 7869978414। इस नंबर पर कॉल कर लो। चाहो तो हमारा जो Raipur सेंटर है पता है साउथ एवेन्यू प्लाजा में सेकंड थर्ड फ्लोर आर के सी के सामने, वहाँ आ भी सकते हो। तो अचानक से मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो वीडियो है इसमें बहुत खतरनाक तरीके से मैं काला काला दिखने वाला हूँ करके। बहरहाल कोई बात नहीं है, चलेगा जैसा भी है। आ, कोई बेहतरीन सा कलर लेते हैं। चलो इस कलर से आज लाल कलर से पढ़ेंगे, ठीक। चलिए तो सबसे पहले क्या है, लक्ष्मण झूला सस्पेंशन ब्रिज। क्या होता है सस्पेंशन ब्रिज? तो सब सिविल इंजीनियरिंग वाले जानते होंगे कैसा ब्रिज होता है, पोल रहता है, बहुत सारा ऐसा तार लगा रहता है जिससे कि ब्रिज को क्या है नीचे सपोर्ट किया गया रहता है। क्लियर है ये? तो इस प्रकार का सस्पेंशन ब्रिज मैं आपको बताऊं कि सबसे पहला 2018 में Raipur जो है ना, वहां पर खारून जो नदी है उसके ऊपर ऑलरेडी इसका लोकार्पण 2018 में किया जा चुका है। उस समय चीफ मिनिस्टर कौन थे? तो उस समय रमन सिंह जी थे। क्लियर है ये? तो पहला फैक्ट मैंने बता दिया, ध्यान रखना। तो ये जो राजिम में बना है, कहाँ बना है? राजिम में, त्रिवेणी संगम के नजदीक। कौन सी नदी पर? तो महानदी पर। ये पहला नहीं है, याद रखना, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ये वायर फिर से आ गया जी, बड़ा समस्या है, क्या बोलोगे। आई होप अब नहीं होगा। अब हो ही तब वो कैसे कर डार वो कर लत पढ़ी, कोई बात नहीं। तो महानदी, महानदी के ऊपर राज्य में बना है क्या? सस्पेंशन ब्रिज या लक्ष्मण झूला। लेकिन मैंने आपको बताया कि प्लीज़ उसको पहला मत मानना। क्यों मत मानना? 2018 में Raipur में खारून नदी के ऊपर ऑलरेडी लोकार्पण हो चुका है, पहली बात। अब इसका कब हुआ है? तो 1 मार्च 2022 महाशिवरात्रि। तो मैंने आपको बताया था कि राजिम में मेला लगता है, तो माघ मास की जो पूर्णिमा होती है तो मेला चालू होता है और महाशिवरात्रि जो है वो मेला का एंड होता है। तो माघ पूर्णिमा से महाशिवरात्रि का मेला, और 1 तारीख 2022 को महाशिवरात्रि के ही दिन इसका लोकार्पण किया गया, इनॉग्रेशन किया गया, सीधा सीधा कह दो। किसने किया है? तो अभी चीफ मिनिस्टर कौन है? तो भूपेश बघेल जी द्वारा। क्लियर है ये? अब ये ब्रिज मैं आपको बताऊं कहाँ कहाँ कनेक्ट करता है। तो अगर आप कभी राजिम गए होगे तो आपने देखा होगा राजीव लोचन मंदिर। तो राजीव लोचन मंदिर कहाँ आता है? तो ये आता है राजिम में, ठीक है। से कुलेश्वर महादेव मंदिर, तो टेक्निकली मैं बताऊं कुलेश्वर महादेव मंदिर आता है नवा गांव में, जो कि है किसमें? धमतरी जिला में। दिखता वहां पे है, नवा गांव लिख दिया हूं मैं, नवा गांव। और लोमस ऋषि आश्रम ये भी कहां पर आता है? तो ये भी धमतरी जिला में ही आता है। क्लियर है ये? तो ध्यान रखना, राजीव लोचन का मंदिर है, वहां से कुलेश्वर महादेव मंदिर और लोमस ऋषि के आश्रम। तो राजीव लोचन, कुलेश्वर महादेव और लोमस ऋषि का आश्रम, आर के एल करके याद रख लेना, इसको जोड़ता है। अब इसकी जरूरत क्या थी? तो आपको पता होगा कि छत्तीसगढ़ जो है वो क्या है? तो प्रायद्वीपीय भारत का हिस्सा है, और यहाँ पर जो नदियां हैं वो कैसी हैं? तो पेनिनसुलर है, मतलब प्रायद्वीपीय है, मतलब मौसमी है, मतलब जब वर्षा के ऋतु होगी तब इसमें जो जल का स्तर या वाटर लेवल होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। क्लियर है ये? अब उदाहरण के लिए आप समझो ये महानदी है और ये इसके बीचों बीच क्या है, तो कुलेश्वर महादेव का मंदिर है। इसके कोने में यहाँ पर कौन सा मंदिर है, तो राजीव लोचन मंदिर है। अब समझिएगा, जब जल का स्तर बढ़ेगा, वाटर लेवल बढ़ेगा, तो उस समय क्या होता है, तो यहाँ पर पानी भर जाता है। और आपको पता होगा कुलेश्वर महादेव जाने का रास्ता क्या है, तो आपको नदी पर ही चल के जाना होता है। मतलब जब पानी होगा तब आप इस मंदिर को रीच नहीं कर सकते। क्लियर है? तो ऐसा हमेशा से होता था। तो श्रद्धालु उस समय भी क्या कर सके, नदी में जाकर या नदी पार करके कहूं या बीच में जाकर कुलेश्वर महादेव के दर्शन कर सके, इसलिए इस ब्रिज को बनाया गया है। समझ में आया? तो ब्रिज को बनाने का रीजन क्या है? तो ब्रिज को बनाने का रीजन है कि जो श्रद्धालु हैं वो नदी में पानी होने के बावजूद क्या कर सके, कुलेश्वर महादेव जो है ना उसके दर्शन कभी भी वर्ष भर, चाहे नदी में जाओ जब पानी नहीं है, और पानी है तो क्या करो, सस्पेंशन ब्रिज में से चले जाओ। क्लियर है ये? तो कर सके। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, किस पॉइंट ऑफ व्यू से, एमसीक्यू से। समझ में आया? कितने एमसीक्यू तैयार हो सकते हैं देखते हैं। हाँ, पहला पूछेगा राजिम में जो सस्पेंशन ब्रिज है वो कौन सी नदी के ऊपर है, तो एक क्वेश्चन बन जाएगा। ठीक है। सेकंड, लोकार्पण कब हुआ, दूसरा क्वेश्चन। आपको पता है कि इंपॉर्टेंट जो इवेंट्स होते हैं ना उसका तिथि भी पूछ देता है। एग्जाम्पल के लिए गोधन न्याय योजना, तो बेसिकली पूछ दिया था कि कब चालू हुआ है करके, ठीक। तो ध्यान रखेंगे तिथि भी महाशिवरात्रि का दिन था, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है तिथि, डेट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बट प्लीज़ ध्यान रख लेना। उसके बाद फोर्थ रहेगा मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने क्या किया था, इसको इनॉग्रेट किया। तो एक दो तीन चार, ये चार फैक्ट। अब थोड़ा आपको घुमाना होगा ना, तो क्या करेगा, आपको पूछेगा छत्तीसगढ़ का पहला सस्पेंशन ब्रिज ये कहाँ बना था या किस नदी पर बना था या कब इसका लोकार्पण हुआ था। तो इस एक न्यूज़ से पांच प्रकार के एमसीक्यूज जो है ना वो बन सकते हैं, आपको प्लीज़ थोड़ा सा ध्यान में रखना है। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट है क्या, तो एक टीचर हैं, नाम है क्या, पूनम उर्मलिया जी, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि भिलाई में जो शासकीय कन्या हायर सेकेंडरी स्कूल है वहां पर ये टीचर है, नाम है क्या, पूनम उर्मलिया जी, ठीक है। अब क्या हुआ, तो बेसिकली दिल्ली में जो अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय भवन है वहां पर एक सभागार है या कन्वेंशन सेंटर है, नालंदा सभागार। इसमें एक सेरेमनी को आयोजित किया गया, सेरेमनी फॉर स्कूल टीचर्स, और इसमें क्या किया गया, इनको पूनम उर्मलिया जी को राष्ट्रीय आईसीटी, नेशनल आईसीटी अवार्ड दिया गया, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, ठीक है, नेशनल आईसीटी अवार्ड जो है वो दिया गया। तो बेसिकली हुआ क्या था, इस स्कूल में छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने 10 कंप्यूटर दिए थे बच्चों को इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से परिचित कराने के लिए। तो पूनम जी ने क्या किया, उसमें ना डिफेंस ओपन एजुकेशन रिसोर्सेस इसका इंस्टॉलेशन कराया, जिससे कि क्या हुआ, जो कंप्यूटर की बेसिक टेक्नोलॉजीज हैं उसके बारे में जो स्टूडेंट्स हैं उनको बहुत बेहतरीन नॉलेज जो है वो मिल सकी। और बहुत बेहतरीन नॉलेज मिलने के कारण ही क्या हुआ, उनको फिर नेशनल आईसीटी अवार्ड जो है उसके लिए चुना गया और ये जो अवार्ड है इनको दिया गया है। फिर क्वेश्चन का सिग्निफिकेंस क्या है, तो पहला सिग्निफिकेंस है एमसीक्यू, पूछेगा किनको मिला है। सेकंड, पेपर नंबर 5 में अगर एजुकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछना चाहे, ठीक है, तो उस क्वेश्चन में भी आप इसका यूज कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इससे बच्चों में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के रिलेटेड नॉलेज मिल रही है। क्लियर है? या क्या हो सकता है, तो मैं आपको बताता हूं, पेपर नंबर 2 में ऐसे आ जाए, किससे संबंधित, एजुकेशन से संबंधित, तो भी इस पॉइंट को क्या कर सकते हैं आप, यूटिलाइज कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या, अगला टॉपिक यार, अगला टॉपिक क्या है, पढ़ाई तुम्हार दुआर पार्ट 2। सबसे पहले आप मेरे को बताओगे कि पढ़ाई तुम्हार दुआर पार्ट 1 क्या था। ठीक है, तो आप सभी को पता है कि वर्ष 2020 से लगातार हमारे देश में और हमारे राज्य में लॉकडाउन जो है वो बार-बार लगते रहते हैं, जिसके कारण स्टूडेंट्स जो होते हैं ना, उनकी पढ़ाई में बार-बार क्या लगता है, तो ब्रेक लग जाता है। तो यही ब्रेक न लगे और जो ब्रेक लग गया है उस ब्रेक को क्या किया जा सके, दूर किया जा सके, जो क्षति हो गई है उसको क्या की जा सके, पूर्ति की जा सके या दूर किया जा सके, और स्कूल के जो स्टूडेंट्स हैं उनमें क्या लाया जा सके, सुधार लाया जा सके। इसीलिए पढ़ाई तुहर दुआर पार्ट 2 योजना जो है वो स्टार्ट हो रही है कब से, तो 1 मार्च 2022 से।
और इसकी निगरानी कौन रखने वाले हैं? तो जिला शिक्षा अधिकारी जो होंगे हर डिस्ट्रिक्ट्स के, वो रखेंगे। क्लियर है? इसकी निगरानी करने वाले हैं। अब ये जो टॉपिक है अपने आप में, ये ज़्यादा मेंस ओरिएंटेड है। कैसे मेंस ओरिएंटेड है? पहला तो पेपर नंबर पाँच में आपको क्या करेगा, थर्टी वर्ड्स में पूछेगा कि ये जो पढ़ाई तुम्हार दुआर योजना है इसके बारे में आप क्या जानते हैं, एक क्वेश्चन। दूसरा, हाल ही में एक ऐसे आया था कोरोना के टाइम में एजुकेशन में क्या बेनिफिट्स हुए और क्या चैलेंजेस, क्लियर है ये? तो अगर कोई ऐसा ऐसे आ जाए तो आप इस कंटेंट को क्या कर सकते हो, यूज कर सकते हो। नेक्स्ट, अगर ऑनलाइन एजुकेशन से संबंधित कोई ऐसे आ जाए तो भी आप इस कंटेंट को क्या कर सकते हो, यूज कर सकते हो। क्लियर है? तो आपको क्या कमेंट करके बताना है, पढ़ाई तुहर दुआर जो पार्ट वन था वो कब से चालू हुआ था, ठीक। चलिए अब नेक्स्ट क्या है, तो मैन पार्ट में क्या बनने वाला है, तो जैव विविधता पार्क, बायोडाइवर्सिटी पार्क बनेगा। अब इसके लिए क्या किया गया है, तो रोपाखार जंगल में 160 हेक्टेयर की जो भूमि है ना, उसको चिन्हांकित किया गया है कि यहाँ पर बनाया जाएगा। अब ये जो पार्क होगा ना, इसको एकदम नेचुरल या प्राकृतिक रखा जाएगा, जिसमें पक्के निर्माण भी कैसे होंगे, एकदम कम से कम होगा। सेकेंडली मैं आपको बता दूं, वहां पर एकदम ना नेचुरल एनवायरनमेंट हो गया, वन संपदा मतलब फॉरेस्ट जो रिसोर्स है, जीव जंतु और वहाँ की जो स्थानीय संस्कृति है उसके बारे में भी क्या करेगी, तो इन्फॉर्मेशन वहाँ से दिया जाएगा, जानकारी दी जाएगी। और वहाँ पे मैं आपको बताऊँ, मनोरंजन के लिए, ट्रैकिंग के लिए सब फैसिलिटीज़ अवेलेबल होंगे। जंगल के बीच में रुकने के लिए क्या किया जाएगा, तो पर्यटकों के लिए टेंट लगाया जाएगा। क्लियर है ये? तो ये आपको सीधा एमसीक्यू में पूछ सकता है कि भाई नवीन जो जैव विविधता पार्क कहाँ बनने वाला है, तो आपको ध्यान में रखना है कहाँ, मैन पार्ट में। अब थोड़ा सा मैन पार्ट को देख लेते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि ये जो जिला है ये छत्तीसगढ़ का कौन सा जिला है, सरगुजा, और इसी में एक तहसील है और उस तहसील का नाम क्या है, तो नाम है मैन पाट। अच्छा, मैन पाट अपने आप में क्या है, तो मैं आपको बताऊं, ये एक पाट है। अब पाट क्या होते हैं, तो पाट कुछ नहीं, बहुत ही आसान भाषा में कहूं तो ऊंचे पठार होते हैं जिनकी औसतन ऊंचाई लगभग 1000 मीटर होती है, और जो इनकी ढलान होती है वो कैसी होती है, तो सीढ़ी के जैसे, सीढ़ी नुमा। तो छत्तीसगढ़ में आप देखोगे बहुत से पाट हैं, जैसे कि क्या है, जशपुर पाट है, सामरी पाट है, जारंग पाट है, जमीर पाट, लहसुन पाट, ऐसे बहुत से पाट छत्तीसगढ़ में आप पढ़ोगे। उन्हीं में से एक पार्ट क्या है, मैनपाट। अब विस्तार कहोगे तो मैनपाट का विस्तार ना सिर्फ मैनपाट तहसील में है, बल्कि थोड़ा सा सीतापुर जो तहसील है ना हमारे सरगुजा जिले का, वहाँ भी है। ऊंचाई मैनपाट की कहोगे तो कितनी है, ग्यारह बावन मीटर। यहाँ पर आप देखेंगे कि एक खनिज बहुतायत मात्रा मिलता है, वो क्या है, बॉक्साइट। तो सरगुजा जिले में आप जितना खनिज भंडारण पढ़ते हो बॉक्साइट का, जैसे ही आप मैनपाट चढ़ना चालू करो लगातार वो गांव जो है सब आते जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर क्या है पता होगा, उल्टा पानी। तो बेसिकली पानी का प्रवाह ऊंचे स्थान से निचले स्थान तक होता है, लेकिन उछला जब उल्टा पानी में जाओगे देखोगे नीचे से ऊपर की ओर पानी जो है वो बह रहा है। इसके अलावा यहाँ पर और क्या है, तो एक झरना है, टाइगर पॉइंट। फिर क्या है यहाँ पर, तो फिश पॉइंट है। इसके अलावा यहाँ पर क्या है, तो जलजली है, जानते हो जलजली में पता है ना, गए होगे देखे होगे कूद कूद के ज़मीन जो है ऐसा लहर खाने लगती है, दबने लगती है, स्पंजी है वहाँ पर ज़मीन। क्लियर है? तो मैनपाट के बारे में इतनी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। अभी आपको मैं बताऊं कि अगले वीडियो में हम मैनपाट महोत्सव जो है ना उसके बारे में भी क्या करेंगे तो देखेंगे। क्लियर है? अगले वीडियो में देखेंगे उसको। चलिए अब आगे क्या है, तो आगे है एक कॉन्क्लेव हुआ Raipur में। कब हुआ, तो तीन मार्च को। कॉन्क्लेव जो है उसका नाम क्या था, social enterprises for garbage free city, एक इस पर हुआ नेशनल कॉन्क्लेव। आपको ध्यान रखना है कब हुआ, तो ये सीधा क्वेश्चन एक एमसीक्यू बनता है कि ये कॉन्क्लेव कब हुआ है, जिसमें क्या किया, बीस राज्यों ने हिस्सा लिया। तो एक एमसीक्यू ये बन जाता है। तो कॉन्क्लेव कब हुआ, तीन मार्च को। कहाँ हुआ, Raipur में हुआ। और अगला क्वेश्चन क्या है कि कितने राज्यों ने भाग लिया, तो बीस राज्यों ने भाग लिया। क्लियर है? तो मैं आपको बता दूं छत्तीसगढ़ है ना बेसिकली ये देश का क्या है, स्वच्छतम राज्य है, और साथ में सबसे पहले ओडीएफ प्लस प्लस स्टेटस जो है वो मिला किसको, छत्तीसगढ़ को। तो हमारे यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो इतनी अच्छी हैं, इस पर क्या हुआ, बहुत सारी चीज़ों को रखा गया और बताया गया कि एक पॉलिसी है सिक्स आर पॉलिसी, जिसमें rethink, reuse, recycle, repair, reduce और रिफ्यूज़, इसके आधार पर क्या किया गया है, तो काम किया गया है। क्लियर है? ये सिक्स आर पॉलिसी जो है ये क्या है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आपको मेंस में जब आप पेपर टू में ऐसे लिखोगे और वेस्ट मैनेजमेंट से संबंधित कभी कोई ऐसे का कंटेंट चाहिए तो सिक्स आर पॉलिसी यूज़ कर सकते हो। रीथिंक फिर से सोचो, रीयूज फिर से यूज़ करो, रिसाइकल मतलब एक प्रकार का क्या है, उसको वापस से नवीनीकरण कर लो उसका, रिपेयर मतलब उसको वापस रिपेयर कर लो, रिड्यूस मतलब कम करो, रिफ्यूज़ मतलब क्या करो, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसको मना कर दो, नहीं यूज़ करो। ठीक है, तो ये जो सिक्स आर पॉलिसी है ना, इस पे काम करने से हमारे यहाँ क्या हुआ, जो वेस्ट मटेरियल है उसका फॉर्मेशन धीरे धीरे कम होने लगा, अपशिष्ट बनने की मात्रा जो है वो क्या होने लगी, कम होने लगी। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया नागरिकों के, के लिए एक टोल फ्री नंबर है, नंबर है क्या, ग्यारह सौ। तो अगर स्वच्छता संबंधित कोई शिकायत है तो इस पे आप कॉल करोगे टोल फ्री नंबर ग्यारह सौ पे, तो क्या होगा, चौबीस घंटे के अंदर इसका निपटारा जो है वो किया जाएगा। तो इसको दो तरीके से याद रखना है, एक तो पीएससी के तरीके से पूछ देगा टोल फ्री नंबर क्या है एक एमसीक्यू में, अगला हमको याद भी होना चाहिए, पता होना चाहिए। उससे क्या होगा, तो घर में कोई अगल बगल में कचरा है, जानते हैं तो कचरा वाले बहुत नाटक करते हैं उठाने में, फोन करने सीधा ग्यारह सौ में, भैया नहीं उठावत कचरा विकट परेशान करत करके। उसके बाद देखना चौबीस घंटे के अंदर क्या होता है, एक्शन होता है कि नहीं होता है। ठीक, एनीवेज चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्या है, तो S A I sports authority of India, भारतीय खेल प्राधिकरण ने क्या किया है, हमारे यहाँ सात खेलो इंडिया सेंटर जो है उसको मंजूरी दी है। क्या क्या सेंटर है इतना याद रखना है बस। तो एक है क्या, शिवतराई बिलासपुर और बीजापुर में तीरंदाजी आर्चरी का सेंटर। ठीक, तो ये बिलासपुर का ये शिवतराई, क्लियर है। और दूसरा क्या है, ये बीजापुर, यहां पर क्या है तो टी लिख देता हूं, तीरंदाजी। अब अगला क्या है, राजनांदगांव और जशपुर। तो ये क्या है, ये राजनांदगांव और ये क्या है, जशपुर। यहाँ पर हॉकी के लिए सेंटर। गरियाबंद, तो ये गरियाबंद है, तो गरियाबंद में वॉलीबॉल के लिए। नारायणपुर में मलखम्ब, तो ये क्या है, नारायणपुर, और यहाँ पर क्या है तो मलखम्ब के लिए सेंटर। और उसके बाद क्या है ये सरगुजा, तो सरगुजा में फुटबॉल के जो सेंटर हैं उसके लिए खेलो इंडिया सेंटर बनेगा, जिसको क्या की गई है तो स्वीकृति दी गई है। अब ये सेंटर के माध्यम से होगा क्या, तो मैं आपको बताता हूं। छत्तीसगढ़ के जो खिलाड़ी हैं ना, उनका चयन करके जो नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के कोच हैं उनका क्या, उनके द्वारा इन जो खिलाड़ी हैं उनको क्या दिया जाएगा तो प्रशिक्षण दिया जाएगा या ट्रेनिंग जो है वो मिलने वाली है। तो मैंने क्या बताया, फिर से एक बार रिपीट कर देता हूं कि शिवतराई जो है बिलासपुर और बीजापुर दोनों जगह तीरंदाजी या आर्चरी के लिए सेंटर है या बनेगा, ठीक है, अभी मंजूरी मिली है। उसके बाद अगला क्या है, राजनांदगांव हो गया और जशपुर हो गया, यहाँ पर हॉकी के लिए सेंटर, गरियाबंद में वॉलीबॉल के लिए सेंटर, नारायणपुर में मलखंब के लिए सेंटर और उसके बाद सरगुजा में फुटबॉल के लिए खेलो इंडिया सेंटर जो है इसको क्या है, मंजूरी दी गई है। और फिर मैंने क्या बताया आपको कि इसके माध्यम से क्या होगा, छत्तीसगढ़ के जो खिलाड़ी हैं उनका चयन किया जाएगा और चयन करने के बाद नेशनल इंटरनेशनल लेवल के जो कोच हैं ना वो क्या करेंगे, इनको प्रशिक्षण देंगे। अब नेक्स्ट क्या है, शिशु संरक्षण माह, ये मेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हेल्थ, चाइल्ड हेल्थ, इससे संबंधित कोई क्वेश्चन अगर मिले आपको पेपर फाइव में या ऐसे, तो इस कंटेंट को यूज कर सकते हो आप, ठीक है। तो शिशु में क्या होता है, पोषण जो है ना, न्यूट्रिशन, उसको बेहतर बनाने के लिए इसको चालू किया गया है। हर छः महीने में एक बार होता है, अभी चार मार्च से आठ अप्रैल तक चल रहा है, चार मार्च से आठ अप्रैल दो हज़ार बाईस तक। कौन सा विभाग कराता है, तो बट ऑब्वियसली बात है शिशुओं की बात हो रही है तो महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा, ठीक है। अब क्या किया जाएगा, तो पांच वर्ष तक के जो बच्चे हैं ना उनको विटामिन ए, विटामिन ए और आयरन और फॉलिक एसिड, इसकी खुराक दी जाएगी। कैसे दी जाएगी, तो सप्ताह में दो बार दी जाएगी, तो ध्यान में रखना है, क्लियर है। तो हर छह महीने में एक बार होता है, क्यों होता है, जो शिशु है, बच्चे हैं, उनमें पोषण मतलब चाइल्ड चिल्ड्रन जो है ना, या इन्फेंट्स कह दूं, उनमें जो पोषण न्यूट्रिशन का लेवल है उसको क्या करने के लिए, बेहतर बनाने के लिए छः महीने में एक बार होता है। अभी चार मार्च से आठ अप्रैल तक है। पाँच वर्ष तक के जो बच्चे हैं विटामिन ए, आयरन और फॉलिक एसिड की खुराक इनको सप्ताह में दो बार दी जाएगी। क्लियर है ये। लक्ष्य क्या है, तो लक्ष्य है छब्बीस लाख चालीस हजार बच्चों को विटामिन ए और अट्ठाईस लाख तीस हजार बच्चों को आयरन और फॉलिक एसिड की खुराक देना। तो लक्ष्य जो है वो है ये। तो 26 लाख और 28 लाख भी याद रख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो 26 लाख को क्या करना, विटामिन ए, और 28 लाख को क्या करना, तो आयरन और फॉलिक एसिड की खुराक देना। अब मेंस में क्या है, तो जो शिशु संरक्षण माह जो है इसके ऊपर क्या कर सकते हैं, तो एक शॉर्ट नोट जो है उसको भी 30 वर्ड्स में आप रेडी कर सकते हो। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है, सियान जतन क्लिनिक। सियान समझ गए, ये ओल्ड एज लोगों के लिए होगा। तो ये शिविर जो है ना 2 मार्च 2022 को लगा, कहाँ, तो Raipur में। और Raipur में कहाँ कहाँ पर, तो एक है गुढ़ियारी का शहरी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, ठीक, और दूसरा क्या है, भाटागांव जो है ना वहां पर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, तो जो 60 प्लस के जो लोग हैं उनको बहुत सारी बीमारियों के लिए निःशुल्क जांच, उपचार और फ्री में दवाइयां दी जा रही हैं। इसके अलावा बहुत सारे लोग हैं जो कि ज़रूरतमंद हैं, जिनके पास वॉकिंग स्टिक्स नहीं है, हियरिंग एड नहीं है, श्रवण संबंधी उपकरण, तो उनको क्या किया जा रहा है, इसे फ्री में वितरित किया जा रहा है। क्लियर है ये? ये भी बहुत ज़्यादा ओरिएंटेड है आपके मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से। एक क्वेश्चन को सीधा रेडी कर लेना 30 वर्ड्स में, सियान जतन क्लिनिक का उद्देश्य बताइए, क्या है ये, ठीक है। तो 2 मार्च को ये शिविर लगा था, कहाँ लगा है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात है कि 60 प्लस के लोगों को क्या किया जा रहा है। तो 30 वर्ड्स में इसको आप रेडी कर लोगे, पेपर 5 में आने की संभावना हो जाएगी इसकी। अच्छा, इसके अलावा मैं आपको बता देता हूँ कि इसको आप ऐसे में भी अगर स्वास्थ्य संबंधित ऐसे आता है, समाज कल्याण संबंधित कोई ऐसे आता है, तो पेपर 2 में भी आप इस कंटेंट को यूज कर सकते हैं। ठीक, चलिए अब आगे क्या है, दिव्यांगजन राज्य राष्ट्रीय पुरस्कार 2021, ठीक है। तो ये 4 मार्च 2022 को दिया गया है, कहां पर, तो माना कैंप। तो पहला एमसीक्यू बन जाता है कि 4 मार्च 2022 को दिया गया है, ठीक। समाज कल्याण जो विभाग है उसके द्वारा दिया गया है, इसको ध्यान रखना है। अब विशेष क्या था, तो हमारे यहाँ पर 8 ऐसे व्यक्ति और संस्था, इनको क्या किया गया है, दिव्यांग को दिव्यांगजन राज्य स्तरीय पुरस्कार से क्या किया गया है, सम्मानित किया गया है, 8 व्यक्ति और संस्थानों को। और इसी अवसर पर क्या किया गया, तो 2 राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त संस्था और दिव्यांगता समाज सेवा एवं विशेष उपलब्धियों वाले पाँच व्यक्तियों को भी सम्मानित किया गया। तो आठ व्यक्ति और संस्था को क्या किया गया, राज्य स्तरीय पुरस्कार दिया गया। और ध्यान रखना, दो राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त संस्था और दिव्यांगता समाज सेवा और विशेष उपलब्धियों वाले पाँच व्यक्तियों को भी क्या किया गया है, तो सम्मानित किया गया है। ठीक है, इंपॉर्टेंस जो है वो एमसीक्यू के हिसाब से है कि ये राष्ट्रीय पुरस्कार जो है कब दिया गया, उसके अलावा स्थल। ठीक, तो ये ध्यान रख लेंगे। अब नेक्स्ट, अगला क्या है, कृषि विश्वविद्यालय आपके द्वार। तो बेसिकली क्या है, आपने देखा था तुहर सरकार तुहर दुआर योजना, तो उसी योजना को प्रेरणा लेते हुए इसकी शुरुआत 23 दिसंबर 2021 से राष्ट्रीय किसान दिवस से की गई। अब इसमें बेसिकली क्या किया जा रहा है मैं आपको बता रहा हूं कि जो हमारा इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय है Raipur का, उसके सभी कृषि उद्यानिकी, कृषि अभियंत्रिकी जो महाविद्यालय हैं, साथ में जो कृषि विज्ञान केंद्र है, कुल कितने हैं अभी 27। इनके माध्यम से किसान और स्कूली बच्चों के लिए क्या किया जा रहा है, तो एक ट्रेनिंग Program चलाया जा रहा है, जिसमें क्या है, कृषि के क्षेत्र में नवाचार, इनोवेशन जो है उसको बढ़ावा दिया जा रहा है। जो कृषक हैं उनको क्या किया जा रहा है, तो उनको फसलों के बारे में जानकारी दी जा रही है, जिसमें बहुत सारी चीज़ें हो गई, जैसे रोपाई किस तरीके से की जाती है, खाद की सही मात्रा क्या होती है, सही उपयोग करने का तरीका क्या होता है, और उनको उनकी रुचि के अनुसार जो बीज हैं उनको उपलब्ध कराया जा रहा है। वर्तमान स्थिति क्या है, तो अभी तक लगभग 100 गांव के 1 लाख जो किसान हैं ना, उनको इसके अंतर्गत क्या किया जा चुका है, तो प्रशिक्षण दिया जा चुका है या ट्रेनिंग दिया जा चुका है। क्लियर है? तो 30 वर्ड्स में अपने आप में कृषि विश्वविद्यालय आपके द्वार इसके बारे में पूछ सकता है। क्यों? क्योंकि ये कृषि संबंधित है, तो पेपर 5 के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, इसके अलावा मैं आपको बता देता हूं, आप अगर ऐसे आ जाए पेपर 2 में, जो कि किससे संबंधित हो, कृषि से संबंधित, तो इसको लिख सकते हो। इसके अलावा पेपर 5 छत्तीसगढ़ के ज्योग्राफी में कृषि क्षेत्र में इनोवेशन से संबंधित भी ये क्वेश्चन हो सकता है। ठीक है, एग्रीकल्चर वाला चैप्टर है कि नहीं है छत्तीसगढ़ की ज्योग्राफी में, तो कृषि में जो समस्याएँ हैं और उनका जो समाधान है, तो समस्या आप बता सकते हो, समस्या क्या है ज्ञान की, और उसका समाधान क्या है, तो कृषि विश्वविद्यालय आपके द्वार कार्यक्रम से कृषकों को क्या दिया जा रहा है, तो ट्रेनिंग दिया जा रहा है। तो इस प्रकार से इसका यूटिलाइजेशन मल्टीपल तरीके से आप कर सकते हैं। ठीक, चलिए बजट सत्र, तो मैं आपको बता दूँ छत्तीसगढ़ का जो हमारा विधानसभा है उसका बजट सत्र 7 से 25 मार्च 2022 जो है तब तक होने वाला है, जिसमें कुल बैठकें कितनी हैं तो 13। और इसकी शुरुआत जो है हमारी जो गवर्नर है सुश्री अनुसुईया उइके जी ने उनके अभिभाषण से दी है। पहले दिन क्या किया गया तो जो चालू वित्तीय वर्ष है उसका तीसरा अनुपूरक सप्लीमेंट्री जो बजट है उसको पेश किया गया। और 9 मार्च को क्या हुआ है तो बजट आया है वित्तीय वर्ष 2022-23, फिस्कल 2022-23 के लिए। किसने किया है तो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने, जो कि क्या है राज्य के वित्त मंत्री भी हैं। तो उन्होंने बतौर वित्त मंत्री क्या किया है तो इस बजट को किया है पेश। बजट सेशन के बारे में मैं बहुत ज़्यादा यहाँ पर डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, क्यों? क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है ना वो बजट से रिलेटेड हैं। तो बजट के लिए मैं एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा जिसमें बजट जो है उसके की पॉइंट्स का एनालिसिस करने वाले हैं, इसलिए यहाँ पर मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में बजट के लिए नहीं जा रहा हूँ। ठीक है, ये क्या है आप मेरे कमेंट करके बताना तो कि इस बार क्या हुआ है। तो एक नया जो बैग है वो क्या है, क्यों इतना चर्चा में है, एक बार मेरे को ज़रा कमेंट करके आप बताएंगे। ठीक, चलिए इसके बाद क्या है तो सुपर मॉडल मिस इंडिया। तो मैं आपको बता दूं बेसिकली कि 28 फरवरी 2022 को गोवा में क्या हुआ था तो एक कॉन्टेस्ट हुआ था जिसमें लिपि मेश्राम जो कि कहाँ की हैं, लोहांडीगुड़ा बस्तर की, इन्होंने सुपर मॉडल मिस इंडिया ये जो खिताब है इसको क्या किया है, जीता है। तो सुपर मॉडल मिस इंडिया का खिताब जीता है कि इन्होंने लिपि मेश्राम, बहुत कम एज में जीता है, लोहांडीगुड़ा बस्तर की ये रहने वाली हैं। अब इस पूरे प्रतियोगिता में 30 प्रतिभागी मतलब 30 कंटेस्टेंट्स पार्टिसिपेट किए थे, 4 राउंड थे। टॉप पर आई हैं कौन, लिपि मेश्राम, कहाँ की है, लोहांडीगुड़ा बस्तर की है। कहाँ पर हुआ है, गोवा। तो ये सीधा एमसीक्यू का क्वेश्चन बनेगा, पूछेगा सुपर मॉडल मिस इंडिया जीतने वाली कौन है, नीचे नाम दिया रहेगा आपको, लिपि मेश्राम जो है उस पर टिक करना है। चलिए तो वीडियो को एंड करते हैं कुछ क्वेश्चंस के साथ। तो पहला क्वेश्चन है, नई दिल्ली में आयोजित जो सेरेमनी फॉर स्कूल टीचर्स है उसमें छत्तीसगढ़ की किस शिक्षिका को अवार्ड मिला है। ठीक है, आपके सामने ऑप्शन है, प्लीज़ देखकर कमेंट करिएगा। सेकंड क्या है तो मार्च 2022 में भारत सरकार की आवास और नगरीय मामले के जो मंत्रालय है तो social enterprises for garbage free city पर नेशनल जो कॉन्क्लेव है वो कहाँ किया गया है। और फाइनल जो क्वेश्चन है वो क्या है तो छत्तीसगढ़ राज्य के बजट सत्र इसकी अवधि क्या है। ठीक है, चलिए तो ये था आज का सेशन। थोड़ा सा मैंने छोटा रखा आज का सेशन, क्यों? क्योंकि मुझे पता है कि वीडियो का क्वालिटी कैसा है, थोड़ा सा ज़्यादा ख़राब है, जिसके कारण आप लोग को देखने में समस्या हो रही होगी, थोड़ा सा कंजासी भी लग रहा होगा। कोई बात नहीं, नेक्स्ट वीडियो में बेहतर क्वालिटी के साथ मैं उपस्थित हो जाऊंगा, जिसमें कि आगे के कंटेंट्स पर हम चर्चा करेंगे। तो मैं आशा करता हूँ मेरा ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा और आप सभी से मुलाकात होगी मेरे आने वाले वीडियोस में। तब तक के लिए thank you and take care.